नमस्कार दोस्तो स्वगत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन टीम के युवा तेज गिन्बाज प्रसिद्ध कृष्णा के बारे में कैसे जो है कृष्णा को आरसिबी टीम आउक्षन 2022 से अपने स्कॉड में लेकी आ सकती है इसके बारे में डेटल में हम सारे जानकारी आपको आगे इस वीडियो में देंगे तो भाई यो अगर आप भी आरसिबी टीम के फैन हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजे मु भी है अगर उसे जॉइन नहीं किये हो तो उसे भी आज से जॉइन कर लीजिए वहाँ भी आपको आरसिबी टीम से जुड़ी और क्रिकेट की हर एक इंपोर्टेंट निउस लगातार मिलती रहेगी तो भाईयो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी होने वाला है दोपहर के 12 बजे से ऑक्षन शुरू हो जाएगा जहां पर तमाम खिलाड़ों की बोली लगने वाली है कई टीमों ने तीन खिलाड़ी रिटन किये हैं अब देखना यह होगा कि कौन से बड़े बड़े खिलाड़ी जो है नई टीमों के लिए IPL 2022 से खेलते वही दोफतों आरसीबी टीम ने IPL 2022 के लिए तीन खिलाड़ों को रिटन किया है जिसमें विराट, कोहली कलेन, मैक्सविल और सिराज के नाम शामिल हैं अब आरसीबी को वहाँ पर एक अच्छा कोर बनाने की दरकार है एक अच्छा स्कौर्ड बनाने की दरकार होगी स्कौ कैसे गिनबाज की जिसे आरसीबी टीम हर हाल में अपने स्कौर्ड में लाने का पूरा प्रयास करेगी जिहां दुस्तों उस गिनबाज का नाम है प्रसिद्ध कृष्णा, कृष्णा फिलाल जो है इंडिया और विस्ट इंडियस के बीट चल रही सिरीज का हिस्सा है जहां की फ्रेंचाइजों की नजरे उन पर बनी रहेंगी खासकर आरसीबी टीम की नजरे क्योंकि दोस्तों खुद विराट कुली के फैबरेट जो है प्रसिद्ध कृष्णा की तारिफ काफी बार की हुई है उन्हें वह गिनबाज काफी जादा पसंद है क्योंकि उनके पास अ अच्छी डालते हैं तो इस लिहाद से दोस्तों आरसीबी टीम उन्हें हर हाल में अपने स्कौर्ड में शामिल करना चाहेगी कृष्णा को अगर बाइचांस आरसीबी टीम लेके आती है तो उन्हें अच्छा युवा तेज गिनबाज मिल जाएगा प्रसिद्ध कृष्ण को KKR की टीम ने वहाँ पर रिलीस कर दिया था IPL 2021 के बाद जिसके चलते उमेगा उक्षन में आ जाएंगे शायद आरसीबी टीम नहीं तो बाकी टीम उने खरीद लेगी लेकिन आरसीबी टीम की कोशिश पूरी रहेगी कि कृष्णा को अपने ही स्कौर्ड में शामिल किय किया जैतों दूस्तों यह थी मारी वीडियो प्रसिद्य कृष्णा को लेकर अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इससे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा मिलते है अगले वीडियो में तब तक अपना बहुत ख्याल रखेगा थैंक्स पौराचीन दूस्तों